Hi beautiful angels, welcome to the divine family. Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा। I hope आप सब लोग अच्छे होंगे, खुश होंगे और स्वस्थ होंगे। मेरा नाम है Renu और ये होने वाली है आज के लिए रीडिंग नेक्स्ट 24 आवर्स के लिए। तो यहाँ पर मेरे पास तीन कार्ड्स हैं, आप पूरी रीडिंग को भी देख सकते हो, ये थोड़ी कनेक्टेड भी लग रही है मुझे, और या फिर आप किसी भी कार्ड को पिक कर सकते हो एक पर्सनल मैसेज के लिए। साथ में बने रहिए साथ में, क्योंकि मैं करने वाली हूँ unexpected surprise at the end और मिरेकल मैसेज और काफ़ी सारे चैनल मैसेजेस और लेने वाली हूँ मैं यहाँ पर थोड़े से चार्म्स भी। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मैसेज से, पहले कार्ड से। यहाँ पर है नाइट ऑफ पेंटिकल्स। किसी तरह का हार्ट फेल्ट मैसेज लेके कोई आपकी तरफ आ रहा है। ये मैसेज, ये गाइडेंस, ये कुछ भी किसी भी तरह का पर्सन हो सकता है या एनर्जी हो सकती है आपके लिए जो मैसेज आपकी तरफ आ रहा है। काफ़ी हीलिंग मैसेज हो सकता है ये आपको, और किसी तरह की प्रपोजल या कमिटमेंट भी हो सकती है। तो सबके लिए डिफरेंटली ये मैसेज वो करेगा, और कईयों के लिए ये हीलिंग वाला, you know, किसी तरह के मैसेज की आप वेट कर रहे थे, वेट नहीं कर रहे थे। आ, कई बार होता है ना कि हम लोग किसी वीडियो से कोई स्पिरिचुअल ऐसा आपके दिल को छू जाता है, कुछ मैसेज ऐसे सुन लेते हैं, कोई गाइडेंस ऐसे सुन लेते हैं, आ, तो इस तरह का भी मैसेज हो सकता है जो आपके हार्ट चक्र को हील करे, राइट, आपके दिल को छू जाए <laughs> और किसी ना किसी रूप में आपको हीलिंग दे जाए। और ये किसी पर्सन की तरफ से भी हो सकती है कि कोई पर्सन आपकी तरफ आ रहा है। अर्थ साइन हो सकता है यहाँ पर, टॉरस, वर्गो या कैप्रिकॉन। तो जो पर्सन आपकी तरफ कोई हार्ट फेल्ट मैसेज लेके आ रहा है, किसी तरह की कमिटमेंट, फॉरगिवनेस आपके लिए लेके आ रहा है। यहाँ पर है सेकंड कार्ड, चलते हैं। यहाँ पर है the high priestess. High priestess किसी तरह के सीक्रेट आपके सामने ओपन हो सकते हैं, आ, किसी तरह के राज आपको पता लग सकते हैं। ये राज किसी पर्सन के बारे में भी हो सकते हैं, जो हो सकता है ये पर्सन आपके लिए लेके आ रहा है बताने के लिए। और कहीं ना कहीं ये कई कई बार ये होता है कि हम अपने लिए कुछ ढूंढ रहे होते हैं, लेकिन कुछ पता नहीं होता कि क्या ढूंढ रहे हैं। मोस्टली हम लोग ढूंढ रहे होते हैं अपनी आंसर्स, गाइडेंस, सोल्यूशंस ढूंढ रहे होते हैं अपनी प्रॉब्लम्स, अपनी चैलेंजेस के लिए। तो वो भी पता लगने का आपको यहाँ पे चांसेस है कि कहीं ना कहीं से आपको ये किसी बुक के द्वारा, कहीं से भी आपको ये वीडियोस के द्वारा कोई मैसेज आपको मिले जो आपको लगे अच्छा ऐसा है, यानी कि आपके किसी चैलेंज का सोल्यूशन मिल जाए, आपको कोई गाइडेंस मिल जाए, आपको कोई हेल्प, आपको कोई सीक्रेट पता लग जाए, एक स्पिरिचुअल जैसे होता है ना, वो भी हो सकता है। आंसर्स मिल जाए आपको किसी ना किसी तरह, रिकवरी, you know, चाबी मिल जाए, वो भी है ये।
आपकी इंट्यूशन भी किसी तरह से आपको गाइड कर सकती है ये आपके आंसर्स ढूँढने में। ये हाई प्रीस्टेस बहुत ज़्यादा कनेक्टेड होती है मून एनर्जी के साथ you know तो वो इंट्यूशन भी आपको कहीं ना कहीं आपके स्पिरिट गाइड्स भी आपको हेल्प कर सकते हैं। कोई अगर आप काम कर रहे हो वहाँ पे आपको हेल्प और गाइडेंस मिल सकती है। नेक्स्ट है यहाँ पर टेन ऑफ स्वॉर्ड से ये एनर्जी है कि किसी ना किसी तरह की पेनफुल सिचुएशन का एंड है यहाँ पर, किसी तरह की मेंटल हीलिंग अवेलेबल है। तो अगर मेंटली बहुत ज़्यादा आपके कुछ चल रहा था जो आप छुटकारा नहीं पा पा रहे थे, तो यहाँ पर उस चीज़ का आज छुटकारा मिल जाएगा आपको, you know. कई बार पता नहीं क्या होता है कि दो तीन दिन के लिए हम लोग एक, एक जोन में चले जाते हैं जब बहुत ज़्यादा सोचते हैं, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस ले जाते हैं और फिर एकदम से वो उसकी हीलिंग भी हो जाती है। तो ये आ, किसी सिचुएशन की किसी आ, किसी सिचुएशन का एंड है आ, जो आपको एक तरह की हीलिंग भी लेके आ रहा है। ये सिचुएशन कुछ भी हो सकती है, राइट। तो अब चलते हैं आप लोगों के लिए पहले चैनल मैसेजेस देख लेते हैं यहाँ पर, और उसके बाद होंगे चार मैसेजेस और अनएक्सपेक्टेड सरप्राइज। बहुत सारे निकल आए हैं तो सारे ही ले लेंगे हम लोग। <laughs> डीक्लटर, तो आप कहीं ना कहीं डीक्लटर कर रहे हो। मुझे लग रहा है डीक्लटरिंग ये माइंड की हो रही है <laughs> तो अगर मेंटली बहुत कुछ चल रहा था, decluttering, cut the cords, otherwise decluttering situation की, uh, सामान की, <laughs> लोगों की, कुछ भी हो सकती है ये, uh, बातों की, गॉसिप की। कट द कोड्स, तो कोड्स कट कर रहे हो आप। माइंड ब्लोइंग आइडिया है यहाँ पर, तो जो मैंने बोला कि यहाँ पे कोई सोल्यूशन आपको गाइडेंस मिल सकती है, तो ये उसके साथ मैसेज। अप्रिशिएट योरसेल्फ, अपने आप की अप्रिशिएट कीजिए अपने आप को, या कोई और भी कर सकता है। इंस्पिरेशन है यहाँ पर, तो आपको कोई चीज़, कोई आइडिया, ये माइंड ब्लोइंग आइडिया शायद आपको इंस्पायर कर रहा है यहाँ पर। um, और शायद इसी इंस्पिरेशन की आप वेट कर रहे थे यहाँ पर, तो उस वजह से आपको इस सिचुएशन में से निकलने में आसानी होगी। जब हम लोग फिर से इंस्पायर हो जाते हैं किसी चीज़ को लेके, पैशनेट हो जाते हैं, तो इस सिचुएशन में से भी, इस नेगेटिव थिंकिंग या ओवर थिंकिंग में से भी निकल आते हैं। कम्युनिकेशन है यहाँ पर, कम्युनिकेटिंग जो आज के लिए वाइटलिटी है यहाँ पर, तो जो इससे लग रहा है मुझे हीलिंग है। मस्कुलाइन एनर्जी है यहाँ पर, तो मस्कुलाइन इस पर्सन की एनर्जी हो सकती है या आपकी मस्कुलाइन एक्टिव हो सकती है यहाँ पर। सेल्फ लव है यहाँ पर, तो सेल्फ लव को आप चूज कर रहे हो और इसको सिचुएशन को आप एंड कर रहे हो। और देख लेते हैं मैसेज यहाँ पे है, <laughs> हर एक को खुश करना पॉसिबल नहीं है। अपने आप को कीजिए। <laughs> प्लीज़ योर सेल्फ फ़र्स्ट तो बहुत अच्छा मैसेज है। You are very persistent in pursuing your goal तो जो भी आप मुझे लगता है बहुत सीरियस हो रहे हो आप अपने गोल्स को अचीव करने के लिए, वो ही उसके लिए ही आप पार्टिसिपेट कर रहे हो या इनिशिएटिव ले रहे हो। Happiness surrounds your events this week तो हैप्पीनेस ज़रूर रहेगी आपके सराउंडिंग में। आपकी आर्टिस्टिक साइड या आपके लिए कोई अप्रिशिएट कर सकता है यहाँ पर आपकी जो भी साइट है उसके लिए। आप कुछ किसी भी तरह के स्ट्रेट फॉरवर्ड और ऑनेस्ट हो सकते हो आज बड़े you know जैसे यहाँ पर है कि अपने आप को प्लीज़ कीजिए तो उसके लिए शायद आप ऑनेस्ट रहेंगे अपने आप को पहले चूज़ करने के लिए, खुश रखने के लिए और बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड होंगे। You know obviously जब हम लोग दूसरों को प्लीज़ कर, ना करके अपने आप के ऊपर फोकस करते हैं तो वो तभी हम लोग ऑनेस्ट और स्ट्रेट फॉरवर्ड हो जाते हैं। <laughs> या फिर हम लोगों को कहना पड़ता है। फोर लीफ क्लोवर है यहाँ पर। किसी तरह का गुड लक आपके साथ रहेगा आज। और साथ में यहाँ पर है वाह फेरीज हीलिंग और एंजल्स um, की हेल्प होप साथ में फेथ और हीलिंग आपके साथ बनी हुई है। क्रॉस है यहाँ पर वाह प्रोटेक्शन मुझे वर्ड सुना प्रोटेक्टेड हो यहाँ पर। यहाँ पे किसी भी तरह की नेगेटिव एनर्जी से रिमेंबर हेल्प करता है क्रॉस यहाँ पर है बर्ड जिसके विंग्स ओपन है, यानी कि किसी तरह की फ्रीडम है यहाँ पर, जो इसका मैसेज हो सकती है कट the quotes तो अपने आप को किसी सिचुएशन से, किसी पर्सन से, किसी एनर्जी से आप अपने आप को फ्री कर रहे हो तो विंग्स ओपन कर रहे हो। यहाँ पे स्टार की एनर्जी अगेन है यहाँ पर। अगेन होप है यहाँ पर, हीलिंग है। या आप स्टार सीड हो सकते हो क्योंकि यहाँ पे दो दो स्टार्स हैं। आपका ये जो पर्सन है ये स्टार हो सकता है, स्टार सीड हो सकता है, राइट। एक दो मैसेज और ले लेते हैं यहाँ पर। हाँ वाह, कमेलियन है जो ये दिखा रहा है कि अपने आप के साथ कनेक्टेड रहना, you know, अपने आप को प्लीज करना, अपने आप की ऑनेस्टी, स्ट्रेट फॉरवर्ड, यानी कि अपनी ऑथेंटिक सेल्फ को फॉलो करना। तो यहाँ पर है व्हील ऑफ फॉर्चून, किसी न किसी तरीके से व्हील ऑफ फॉर्चून आपके लिए आपकी फेवर में ज़रूर आज घूमने वाला है। तो ये ऐसा नहीं होता कि बहुत कुछ बड़ा होगा आपकी तभी आपको पता लगेगा कि इस व्हील ऑफ फॉर्चून की एनर्जी है आज। ये व्हील ऑफ फॉर्चून डेली उसमें अगर निकले उसका मतलब ये है कि कुछ ना कुछ पॉजिटिव चेंज है। तो जहाँ पर भी लाइफ के किसी भी एरिया में आपकी रुकी हुई है या डार्क है, उसका मूव कर जाना, बाहर मूव कर जाना। साफ यहाँ पे भी दिख रहा है, यहाँ पे भी दिख रहा है कि आपको किसी तरह की you know किसी तरह की गाइडेंस या आंसर्स मिल सकते हैं यहाँ पर। और यहाँ पे भी हीलिंग या कमिटमेंट या किसी भी तरह की you know heart चक्रा की एनर्जी है यहाँ पर। तो तीनों में से अगर हम लोग देखें कि इसका जो आउटकम है वो बहुत पॉजिटिव है, जो इस वजह से है, व्हील ऑफ फॉर्चून की एनर्जी की वजह से है यहाँ पर। आज के लिए आप लोगों के लिए देख लेते हैं अनएक्सपेक्टेड सरप्राइज क्या है आप लोगों के लिए। अनएक्सपेक्टेड सरप्राइज आज के लिए ये है कि किसी तरह का क्लियर कम्युनिकेशन है यहाँ पर। क्लियर कम्युनिकेशन अगेन किसी पर्सन के साथ हो सकता है, बिल्कुल क्लियरली, शायद वो पर्सन या आप अगर कम्युनिकेट करते थे पास्ट में तो शायद क्लियर नहीं करते थे, अपनी ऑथेंटिक सेल्फ के साथ you know clearly बात नहीं कर पाते थे, किसी तरह की अगर ब्लॉकेजेस थे तो आज वो क्लियर कम्युनिकेशन अवेलेबल है। या फिर ये क्लियर कम्युनिकेशन आपका अपनी गाइड्स के साथ, अपनी सोल के साथ, अपनी होली स्पिरिट के साथ, जो यहाँ पर हाई प्रीस्टेस उसमें भी ये एनर्जी नज़र आ रही है। You know अपनी इंट्यूशन के साथ क्लियरली कम्युनिकेट करना। कई बार क्या होता है कि हम लोग वेट करते रहते हैं कितने दिनों तक तो किसी आंसर की, सोल्यूशन की, और कई बार जो है एक <laughs> you know एक मिनट में हम लोगों को आंसर आ जाता है। तो क्लियर कम्युनिकेशन यहाँ पर है। ये अनएक्सपेक्टेड सरप्राइज होगा कि आ, कोई पर्सन एकदम से आ गया, आपको क्लियरली कुछ बता रहा है, बात कर रहा है, कम्युनिकेट करने लग गया एकदम से, और साथ में अगर आपकी इंट्यूशन और गाइड से भी, एंजल से आपको एकदम से हेल्प और गाइडेंस मिल गई, जो यहाँ पर भी एंजल का जो चार्म है यहाँ पर। अलाइनमेंट भी एक तरह का, जब आप अलाइनमेंट में होते हो अपने माइंड बॉडी सोल अपने Divine के साथ, तो भी आंसर्स जो हैं बड़े इजी हो जाते हैं रिसीव करने। तो अब चलते हैं यहाँ पर मिरेकल मैसेज की तरफ। आज का मिरेकल मैसेज इस क्रिस्टल की तरफ से ये है कि आज आपकी माइंड बॉडी सोल की क्लिनजिंग और हीलिंग है। तो यहाँ पर हीलिंग का मैसेज तो है ही है, कई लोग फील कर पाएंगे, माइंड का भी यहाँ पे मैसेज है, यहाँ पे बॉडी के लिए हो सकता है, राइट। पेंटिकल्स जो है हीलिंग के लिए भी होते हैं, और you know grounding यहाँ पे दिख रही है क्योंकि यहाँ पे अर्थ साइन है, अर्थ uh, की एनर्जी है इस पेंटिकल से जो अर्थ एलिमेंट को शो करता है। और साथ में यहाँ पर इस माइंड की हीलिंग, you know जैसे मैंने पहले बोला कि माइंड की हीलिंग है यहाँ पर। आप टेन ऑफ सोर्ड्स के जो बहुत ज़्यादा स्ट्रेस ले रहे थे किसी बात के लिए, उसमें से, उस सिचुएशन में से आप बाहर निकल रहे हो, let go कर रहे हो, कोर्ड्स को कट कर रहे हो, डीक्लटर कर रहे हो, अपनी माइंड का डीक्लटर कर रहे हो। यहाँ पर सोल की भी, तो अगर आपको पता लगे चाहे ना लगे, लेकिन यहाँ पर मैसेज यही है कि आपके माइंड बॉडी सोल की आज you know healing और क्लिनजिंग चल रही है। कईयों को कई फील कर पाएंगे कि हाँ कुछ तो चेंज हुआ है आज, कुछ तो बहुत डीपली हीलिंग फील कर पाएंगे, और कईयों को शायद अगर सोल लेवल पर हो तो वो शायद ना फील पाएँ। और हो सकता है कि आप मेडिटेट करें, आप डीप मेडिटेशन में चले जाएं, आप बहुत ग्राउंडेड फील करें आज, वो भी आपकी सोल की, या पीसफुल आप फील करें, वो भी आपकी सोल की हीलिंग ही दिखाती है, क्लिनजिंग दिखाती है। यहाँ पर बहुत अच्छे से यहाँ पर क्रॉस का साइन अलाइनमेंट के नीचे है, यहाँ पे कम्युनिकेशन है, यहाँ पे हाई प्रीस्टस है, किसी तरह की यहाँ पर ज़रूर आज गुड लक आपकी तरफ है, वो मुझे नज़र आ रहा है। यहाँ पर फोर लीफ क्लोवर, यहाँ पर क्रॉस का साइन, व्हील ऑफ फॉर्चून। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, <laughs> शेयर कर सकते हैं कि कौन सा आज इस तरह की कौन सी you know आपको चेंज देखने को मिली है, तो आपकी फेवर में थी। तो ये थी आप लोगों के लिए reading. Thank you, thank you, thank you so much for watching. Please like share subscribe जरूर करें मेरे चैनल को। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको ये रीडिंग कैसी लगी है। Thank you, thank you, thank you so much for watching and bye for now.